नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel SHIKSHA SAKHA पर। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कक्षा चार की पाठ्य पुस्तक परिवेश अध्ययन झरोखा। इस वीडियो में हम मेरा परिवार और मेरे मित्र का पाठ एक परिवार कल और आज करेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज पहले पार्ट की, परिवार कल और आज। आओ फोटो एल्बम देखें। समीर फोटो एल्बम देखते हुए सोच रहा है। अरे वाह, यह फोटो तो हमारे पूरे परिवार की है। इसमें है मेरे दादा दादी, ताऊ ताई, पिताजी, अजय, अनु और मैं समीर। मेरी बुआ तब पढ़ाई के लिए कुरुक्षेत्र गई हुई थी। इस परिवार, प्रश्न है, देखो, सोचो और लिखो, इस परिवार में कुल कितने सदस्य हैं? इसका उत्तर है, इस परिवार में कुल दस सदस्य हैं, फोटो में नौ सदस्य हैं तथा बुआ पढ़ाई के लिए कुरुक्षेत्र गई है। प्रश्न अगला है, क्या तुम्हारे पड़ोस में भी समीर के परिवार जैसा कोई परिवार रहता है? तो इसका उत्तर है हाँ, हमारे पड़ोस में भी ऐसा परिवार रहता है जिसमें बारह सदस्य हैं। चित्र देखकर अनुमान से लिखो कि परिवार के इन सदस्यों की आयु कितनी होगी। दादा की पैंसठ वर्ष, दादी की तिरसठ वर्ष, ताऊ की चालीस वर्ष, ताई की अड़तीस वर्ष, माता की छत्तीस वर्ष, पिता की अड़तीस वर्ष। ऐसे परिवार को क्या कहते हैं? उत्तर, ऐसे परिवार को संयुक्त परिवार कहते हैं। चाचा की शादी। यह फोटो तो तब की है जब मेरे चाचा की शादी हुई थी। कितना मज़ा आया था शादी में। सोचो और लिखो। प्रश्न है, समीर के चाचा की शादी के बाद घर में जो नया सदस्य आया है, समीर उसे क्या कहकर बुलाएगा? उत्तर है, चाची कहकर बुलाएगा। अगर समीर की बुआ की शादी हो गई होती तो परिवार के सदस्यों की संख्या में क्या परिवर्तन आता? उत्तर है, परिवार का एक सदस्य कम हो जाता। अगला प्रश्न है, पता करो, आप दादी, माँ व चाची से पता करो कि शादी से पहले वे कहाँ रहती थीं। उत्तर है, शादी से पहले दादी, माँ व चाची अपने मायके यानी माता पिता के घर रहती थीं।
उनसे पूछकर उनके पुरानों जो घर हैं पुराने, उनका पता लिखना है। तो दादी मकान नंबर पंद्रह भाटिया कॉलोनी फरीदाबाद में रहती हैं। माँ मकान नंबर छः सौ तिरासी राजीव नगर बल्लभगढ़ में रहती हैं। चाची गांव धौज नजफगढ़ हरियाणा में रहती हैं। तो यहाँ पर आप अपने दादी, माँ और चाची से पूछकर उनके मायके के जो पते हैं वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। सोचो और लिखो। तुम किसी शादी में गए तो होंगे ही। अब लिखो, दूल्हा और दुल्हन ने कैसे कपड़े पहन रखे थे? उत्तर है, दूल्हे ने कोट पैंट और पगड़ी तथा सेहरा पहना था। दुल्हन ने लहंगा चुन्नी पहना था। अगला प्रश्न है, शादी में तुमने क्या क्या देखा? उत्तर है, बैंड, बाजा, खाने के स्टॉल, बाराती देखे। घर आई नन्ही परी। यह फोटो मेरी छोटी बहन खुशी के जन्म के समय की है। बाप रे, कितना रोती थी वह सारा दिन। सोचो और लिखो। प्रश्न, समीर के परिवार में कौन सा नया सदस्य शामिल हो गया? उत्तर है, समीर की बहन। अगला प्रश्न है, क्या पिछले कुछ वर्षों में तुम्हारे परिवार में किसी बच्चे ने जन्म लिया है? उत्तर, हाँ, मेरे परिवार में मेरा भाई रवि का जन्म हुआ है। अगला प्रश्न है, खुशी के आने से समीर के घर में क्या बदलाव आए होंगे? उत्तर है, परिवार के सदस्यों की संख्या में एक सदस्य की वृद्धि हो गई। अब माँ कौन से नए काम करेगी? उत्तर है, खुशी की देखभाल करना। हमारा नया घर। यह फोटो हमारे नए घर की है। पिताजी का तबादला गांव के स्कूल से शहर के स्कूल में हो गया था। उनके तबादले के बाद हम गांव से यहाँ शहर में रहने आए थे। सोचो और लिखो, अब समीर के परिवार में कौन-कौन साथ रहते हैं? उत्तर है, समीर, उसके माता-पिता तथा उसकी छोटी बहन। प्रश्न, समीर के परिवार का यह फोटो पाठ के शुरू में दिए गए फोटो से किस प्रकार भिन्न है? उत्तर है, पाठ के शुरुआत में जो फोटो था वह एक संयुक्त परिवार का था, जबकि यह फोटो एकाकी परिवार का है। प्रश्न अगला, समीर ने नए घर में क्या बदलाव महसूस किए होंगे? उत्तर है, यहाँ उसके परिवार के सदस्यों की संख्या कम हो गई। क्या तुम्हारे परिवार में भी कभी किसी सदस्य को किन्हीं कारणों से नई जगह पर जाना पड़ा है? यदि हाँ तो कहाँ पर? उत्तर है, हाँ, मेरे ताऊजी शहर में दूसरा घर खरीद कर रहने लगे हैं। उन्होंने अपनी दुकान के ऊपर ही अपना घर बना लिया है। अब समीर का परिवार किस प्रकार का परिवार है? उत्तर है, एकाकी परिवार।
परिवार में अन्य किन कारणों से बदलाव हो सकते हैं? उत्तर है नंबर एक, नौकरी की वजह से। नंबर दो, लड़ाई झगड़े की वजह से। अगला प्रश्न, समीर के पिताजी स्कूल में अध्यापक हैं, तुम्हारे पिताजी या माताजी क्या काम करते हैं? उत्तर है, मेरे पिताजी ड्राइवर हैं और माताजी घर का काम करती हैं। यहाँ पर आप अपने पिताजी के जो भी काम हो वो यहाँ पर लिख सकते हैं। पता करो और लिखो। प्रश्न है, अपने माता पिता या दादा दादी से पता करो जब वे तुम्हारी उम्र के थे तब उनका परिवार किस प्रकार का परिवार था, उनके परिवार में कौन-कौन थे? उत्तर है, उस समय उनका संयुक्त परिवार था। परिवार में दादा दादी, ताऊ ताई, चाचा चाची, बुआ आदि रहते थे। मिलकर मनाई होली। यह फोटो पिछली होली के मौके की है। गांव से चाचा चाची, बुआ, अनु, अजय सब आए थे और हमने मिलकर होली मनाई थी। प्रश्न है, अब बताओ तुम्हारे परिवार में होली कैसे मनाते हैं? उत्तर है, हम सभी सदस्य मिलकर इस त्यौहार को मनाते हैं। तुम्हें होली का त्यौहार कैसा लगता है? उत्तर है, मुझे होली का त्यौहार अच्छा लगता है। तुम कौन-कौन से त्यौहार अपने पर दादा दादी, चाचा चाची के साथ मिलकर मनाते हो? उत्तर है, होली, दिवाली। बुआ की सगाई। यह फोटो उस समय की है जब मेरी बुआ की सगाई के अवसर पर हमारा पूरा परिवार गांव के घर में इकट्ठा हुआ था। सोचो और लिखो, त्योहारों के अलावा और किन अवसरों पर तुम्हारे परिवार के सभी सदस्य इकट्ठे होते हैं? उत्तर है, नंबर एक, शादी, जन्मदिन या किसी की मृत्यु के समय। नंबर दो, किसी धार्मिक समारोह के अवसर पर। अगला प्रश्न, जब परिवार के सभी सदस्य इकट्ठे होते हैं तब तुम्हें कैसा लगता है? तुम क्या-क्या करते हो? उत्तर है, मुझे बहुत अच्छा लगता है। मैं सभी बच्चों के साथ खेलता हूँ और बहुत चीज़ें खाता हूँ। इस फोटो में मेरी बुआ कितनी सुंदर लग रही है। सगाई से दो दिन पहले दादाजी ने सभी सदस्यों को अपने पास बुलाकर कहा था, खरीदारी का काम ताऊ जी और ताई जी करेंगे, माता पिताजी बाकी काम कर लेंगे, चाचा जी खाने का इंतजाम संभालेंगे। पर दादी ने कहा था, अब समय बदल गया है, कपड़ों आदि की खरीदारी बहुएं करेंगी, खाने का इंतजाम और सजावट का काम घर के बेटे संभाल लेंगे। सोचो और लिखो। समीर के परिवार में दादाजी और दादी जी ने फैसले लिए। तुम्हारे परिवार में फैसले कौन लेता है? उत्तर है, हमारे परिवार में भी सभी सदस्य दादा दादी, माता पिताजी मिलकर निर्णय लेते हैं। क्या फैसले लेने वाला व्यक्ति परिवार के अन्य सदस्यों की राय भी लेता है? उत्तर है, हाँ लेते हैं। प्रश्न है, तुम्हारे परिवार में ऐसे अवसरों पर तुम्हें किस तरह का काम सौंपा जाता है? उत्तर है, परिवार के बड़े सदस्यों की मदद करने का।
प्रश्न है, तुम्हारे परिवार में नीचे लिखे कामों के बारे में किस किस सदस्य की राय शामिल होती है? काम और राय देने वाले। खाने में क्या क्या बनेगा? तो राय देने वाले हैं पिता, माता, दादा और दादी। दिवाली पर पटाखों की खरीदारी होगी या नहीं? राय देने वाले हैं पिताजी। त्यौहार पर नए कपड़े, जूते आदि खरीदने हैं या नहीं? माता पिता। घर के लिए टीवी, फ्रिज, कूलर, साइकिल आदि की खरीदारी कब होगी? इसका निर्णय भी माता पिता लेते हैं। यदि तुम्हें एक दिन के लिए तुम्हारे परिवार का मुखिया बना दिया जाए तो तुम परिवार के लिए क्या फैसले लोगे? भोजन संबंधी, यानी भोजन में क्या बनेगा, कपड़े खरीदने में कपड़े किस अवसर पर खरीदने हैं, फर्नीचर खरीदने में कौन सा फर्नीचर लेना है, टीवी देखने में कौन से कार्यक्रम देखने हैं। सहभोज, यह उस दिन के सहभोज की फ़ोटो है जब हमारे गांव में लोगों ने पहली बार खड़े होकर खाना खाया था। पहले तो गांव में पंक्तियों में बिठाकर पत्तलों में खाना खिलाया जाता था। मिट्टी के बर्तन बनाने वाले बत्तों काकी के परिवार को भी खाने पर बुलाया जाता था। पता करो और लिखो। अपने दादा दादी माता पिता से पता करो कि उनके समय में शादी में किस तरह का भोजन बनाया जाता था। उत्तर है लड्डू, जलेबी, बर्फी, रोटी, चावल, दाल, सब्जी आदि। भोजन किस प्रकार परोसा जाता था? उत्तर है भोजन जमीन पर लाइनों में बिठाकर पत्तलों में परोसा जाता था। सोचो और लिखो। क्या तुम किसी ऐसे सामूहिक भोज में गए हो जहां पंक्तियों में बिठाकर खाना खिलाया जाता है? अपने साथी से भी पूछो। उत्तर है हाँ, मैं सामूहिक भोज में शामिल हुआ हूँ। हमारे गांव के मंदिर में भंडारा होता है जिसमें पंक्तियों में बैठाकर खाना खिलाया जाता है। पढ़ा स्वच्छता का पाठ। यह फोटो तब का है जब मेरी नानी हमारे घर आई थी। नानी को सफाई बहुत पसंद है। नानी ने बताया कि शारीरिक विकास के लिए बीमारियों से बचना और स्वस्थ रहना जरूरी है। इसके लिए शरीर की साफ सफाई रखनी चाहिए। खाना खाने से पहले और बाद में हाथ अच्छी तरह धोने चाहिए। समय समय पर नाखून काट लेने चाहिए। हर रोज़ नहाना चाहिए। शौच के बाद साबुन से हाथ धोने चाहिए। अपने शरीर के साथ साथ घर व पड़ोस की साफ सफाई रखनी भी ज़रूरी है। सोचो और लिखो। क्या तुम्हारे परिवार के बड़े बुजुर्गों ने भी तुम्हें सफाई संबंधी कोई बात बताई है? लिखो। नंबर एक, हमें खाना खाने से पहले और बाद में हाथों को साबुन से धोना चाहिए। नंबर दो, शौच के बाद हाथ साबुन से धोने चाहिए। अगला प्रश्न, शौच जाने के बाद साबुन से हाथ धोने क्यों जरूरी हैं? उत्तर है, इससे हानिकारक कीटाणु धुल जाते हैं।
अगला प्रश्न, अगर तुम अपने शरीर की सफाई नहीं रखोगे तो क्या होगा? उत्तर है, अगर हम अपने शरीर की साफ सफाई नहीं रखेंगे तो बीमार पड़ जाएंगे। चर्चा करो, अपने घर के आसपास साफ सफाई रखने में तुम किस प्रकार योगदान दे सकते हो? नंबर एक, कूड़ा कचरा न फैलाकर कूड़े कचरे की सफाई करके। मेरा परिवार मेरी दुनिया। मेरा परिवार मेरी छोटी सी दुनिया है। इसमें हम सब मिलजुल कर प्यार से रहते हैं, अपना सुख दुख साझा करते हैं, घर का काम मिलकर करते हैं। मुझे अपनी यह दुनिया अच्छी लगती है। अपने परिवार के बारे में कुछ पंक्तियाँ लिखो। मेरा परिवार। मैं दयालपुर में रहता हूँ। गांव में मेरा छोटा सा घर है जिसमें मेरा परिवार रहता है। मेरे परिवार में मेरे माता पिता, मैं और मेरी बहन कीर्ति रहते हैं। हमारा परिवार बहुत ही खुशहाल है। मेरे माता पिता सभी काम आपस में मिलकर करते हैं। आओ ये भी करें, अपने परिवार का एक वृक्ष बनाएं। तो दादाजी और दादी जी। दादाजी के तीन लड़के, ताऊ जी, पिताजी और चाचा जी। ताऊ जी की शादी हो गई तो ताई जी आ गई, पिताजी की माता जी आ गई और चाचा जी की शादी हो गई तो चाची जी आ गई। ताऊ जी के दो बच्चे हैं, राहुल और रजनी। हम दो भाई बहन हैं, समीर और मधु। और चाचा जी के दो बच्चे हैं, विशाल और खुशहाल। अपने माता पिता की मदद से बचपन के परिवार का वृक्ष बनाओ। माता जी के दादा, माता जी की दादी, उनके दो बच्चे, माता जी के ताऊ ताई और माता जी के माता पिता। ताऊ ताई के दो बच्चे, एक बेटा रविंदर, एक बेटी राखी। माता जी और पिताजी के दो बच्चे, राधा और भाई उमेश। माता जी का परिवार है ये। अब इधर पिताजी के दादा, पिताजी की दादी, पिताजी के दो बच्चे, पिताजी के माता पिता और पिताजी के चाचा चाची। इनके हैं पिताजी और पिताजी की बहन, चाचा की बेटी और चाचा का बेटा सुमन और यश। तो ये पिताजी का परिवार हो गया। दोनों परिवारों में समय के साथ साथ क्या बदलाव आए लिखो। उस समय ये संयुक्त परिवार थे, लेकिन अब ये एकाकी परिवार बन गए हैं। नंबर तीन, फिंगरप्रिंट बनाओ और नचाओ। अपने परिवार के सदस्यों जैसे माँ, पिताजी, भाई, बहन आदि को दर्शाने वाले कुछ फिंगर पेपर, फिंगर पपेट बनाओ। आवश्यक सामग्री रंगीन कागज, गोंद, कैंची और रंग। एक चौकोर कागज लो। कागज के दोनों कोनों को मोड़कर शंकु की आकृति दो। कागज के खुले सिरों को गोंद की सहायता से चिपकाओ। अब विभिन्न रंगों से इन पर अलग अलग चेहरे बनाओ।
इन्हें अपने हाथ की अलग अलग उंगलियों में पहनो और इसकी बातचीत करो। इस खाली पेटी या बड़ा डब्बा लो, एक कागज़ पर मोटे मोटे शब्दों में कूड़ादान लिखो। इस कागज़ की पेटी या डब्बे पर चिपकाओ और कक्षा के एक कोने में रखो। इस तरह से कूड़ादान लिखना है। अब हम यहाँ पर कुछ अन्य महत्वपूर्ण प्रश्न करेंगे। तो पहला प्रश्न है, परिवार किसे कहते हैं? उत्तर है, लोगों का वह समूह जिसमें रक्त संबंधों से तथा वैवाहिक संबंधों से बंधे लोग रहते हैं, उन्हें परिवार कहते हैं। प्रश्न दो, संयुक्त परिवार किसे कहते हैं? उत्तर है, जिस परिवार में माता पिता, दादा दादी, ताया ताई, चाचा चाची, उनके बच्चे एक साथ मिलकर रहते हैं, उसे संयुक्त परिवार कहते हैं। नंबर तीन, एकाकी परिवार किसे कहते हैं? उत्तर है, जिस परिवार में केवल माता पिता और उनके अविवाहित बच्चे रहते हैं, उसे एकाकी परिवार कहते हैं। प्रश्न चार, संयुक्त परिवार के दो लाभ लिखो। उत्तर है, नंबर एक, सुरक्षा की भावना विकसित होती है। नंबर दो, बच्चों और बूढ़ों की अच्छी तरह से देखभाल हो सकती है। तो यहाँ पर हमारा यह पाठ पूरा हो गया है। अगली वीडियो में मैं आपको पाठ दो, नेहा का जन्मदिन पाठ के प्रश्न उत्तर करवाऊंगी। आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.